नमस्कार दोस्तों, तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे सामान्य ज्ञान के बारे में। तो इसमें हम लोगों ने इतिहास देख लिया, आपका विश्व का इतिहास देख लिया, भारत का इतिहास इसमें। अब हम लोग थे थर्ड टॉपिक पर, इसमें बात कर रहे थे भारत, भारतीय कला एवं संस्कृति के बारे में, आर्ट एंड कल्चर के बारे में। तो इसमें हम लोग तीन चैप्टर आपके ख़त्म कर चुके हैं। लास्ट चैप्टर था भारत के प्रमुख लोक नृत्य। आज बात करेंगे हम लोग चित्रकला के बारे में। ठीक है, याद रखिए आपका सामान्य ज्ञान जितना भी होगा वो सभी आपको एक ही जगह मिलेगा। सामान्य ज्ञान के नाम से जो आपकी प्ले लिस्ट सूची है उसी में सभी आपके चैप्टर बाई चैप्टर डले हुए हैं। ठीक है, सर्वप्रथम ऋग्वेद में चमड़े पर बने चित्र का उल्लेख प्राप्त होता है। अगर आपसे पूछे सर्वप्रथम चित्रकला का चित्र का उल्लेख कहाँ है तो आपको बता देना है ऋग्वेद में। ठीक है, चमड़े पर बने चित्र का उल्लेख प्राप्त होता है ऋग्वेद में। छठी सदी ईसा पूर्व चित्रकला के अस्तित्व की सूचना देता है। कालिदास ने कालिदास ने अभिज्ञान शकुंतलम में चित्र रचना के संदर्भ में विवरण छोड़ा है। वात्स्यायन के कामसूत्र और विशाखदत्त का कृत मुद्रा राक्षस में राक्षस में क्रमशः चित्रकला की सामग्रियों एवं चित्रपटों का विवरण मिलता है। अगर सामान्यतः भारतीय जो चित्रकला है आपकी, इसके चार रूप हैं। भारतीय चित्रकला के चार रूप हैं। पहला आपका भित्ति चित्र, दूसरा आपका चित्रपट, तीसरा है चित्रफलक और चौथा है लघु चिंतांकन। तो भित्ति चित्र के बारे में पहले हम लोग जानते हैं, जिसके नमूने बाघ, अजंता, बादामी और सीतनवासल की गुहा भित्तियों पर मिलते हैं। ये आपके भित्ति चित्र हैं। चित्रपट या चमड़े या कपड़े के टुकड़ों पर की जाती है। चित्रफलक, इसमें चिंतांकन धातुओं, पत्थरों तथा लकड़ी के टुकड़ों पर किया जाता था। ये आपका चित्रफलक है। फिर है आपका लघु चिंतांकन। इस प्रकार के चित्र किताबों के पृष्ठों, वस्तुओं के टुकड़ों तथा कागजी टुकड़ों पर बनाया जाता है।
अजंता के चित्रों का निर्माण शुंग, कुषाण, गुप्त आदि अनेक राजाओं के समय ईसवी ईसा पूर्व से प्रथम सदी से लेकर सातवीं सदी ईस्वी तक, यानी कि ईसा पूर्व प्रथम सदी से लेकर सातवीं सदी ईस्वी तक चला है। कौन कौन इसमें? शुंग, कुषाण और गुप्त। अजंता में कला की खोज आपकी जो अजंता गुफा है, इसमें कला की खोज 1834 में सर अलेक्जेंडर ने की थी। किसने? अलेक्जेंडर ने। अजंता की कुल छोटी बड़ी तीस गुफाएं हैं। कितनी? तीस। इनमें दो प्रकार हैं, थक स्तूप गुफा और विहार गुफा। विहार गुफा। अजंता की चित्रावली का सूक्ष्म विश्लेषण करने पर उसमें लगभग बीस प्रकार की विभिन्न शैलियों का समावेश पाया गया है। बौद्ध चित्रकला की तीन शैलियाँ बताई गई हैं, देव शैली, यक्ष शैली और नाग शैली। गुफा नंबर सोलह के गुफा नंबर सोलह के दो चित्र अतीव महत्वपूर्ण हैं। गहरी रात में बौद्ध बुद्ध के गृह त्याग का है पहला। ऐसी स्थिति में होते हुए यशोधरा और राहुल पर दृष्टिपात करते हुए बुद्धदेव अंकित किए गए हैं। ठीक है। फिर है आपकी बाघ की गुफाएं। बाघ की गुफाएं आपकी मध्य प्रदेश के धार जिले में है। याद रखिए, पहले तो आपकी इनका स्थान याद रखिए, कहाँ है, एमपी में कहाँ, महाराष्ट्र में कहाँ, कौन सी गुफा, क्योंकि अधिकतर इसी से क्वेश्चंस पूछ लेते हैं। तो बाकी गुफाएं आपकी मध्य प्रदेश के धार जिले में है। विंध्य पर्वत श्रृंखला जंगल के उस भाग में है जहां आज भी घने जंगल और भीलों की बस्ती हैं। भील आपके जनजाति होते हैं। ठीक है। इनमें गुफाओं की संख्या कुल आपकी नौ है। पहली गुफा गृह गुफा है और दूसरी गुफा थेत के नाम से प्रसिद्ध है। हाथी गोला और रंग महल आदि की भी गुफाएं यहाँ स्थित हैं। आगे चलते हैं हम लोग। तीन गुफाएं जो महायान के से संबंधित थीं विनष्ट हो चुकी हैं, यानी कि नष्ट हो चुकी हैं।
इनमें आपकी तीन गुफाएं जो महा महायान से संबंधित थी विनष्ट यानी कि नष्ट हो चुकी हैं। महायान है आपकी दो, बौद्ध धर्म आपका दो शाखाओं में, एक हीनयान और एक महायान। तो महायान एक शाखा है। इसके अतिरिक्त चित्त जातकताओं पर आधारित है। बाकी गुफाओं में प्रकृति का मानवीय चित्रण है। बम्बई के समीप, मुंबई या बम्बई के समीप एलिफेंटा गुफा के मंदिर में नौ बड़ी प्रतिमाएं हैं प्रतिमाएं जिसमें भगवान शिव के विविध रूपों को दर्शाया गया है। सर्वाधिक आकर्षक प्रतिमा त्रिमूर्ति शिव की है, जो तेईस से चौबीस फीट चौड़ी और अठारह फीट ऊंची है। त्रिमूर्ति में अकेले शिव के ही तीन रूप हैं। भगवान शिव को, शिव की अर्धनारीश्वर प्रतिमा में तो दर्शन और कला का अनुपम सहयोग है। इसमें पार्वती के विवाह को बहुत ही सुरुचिपूर्ण ढंग से प्रस्तुत किया गया है। एलोरा की गुफा अजंता से लगभग पचास मील की दूरी पर आपकी एलोरा की गुफाएं स्थित हैं। यहाँ के मंदिरों में अनेक भित्ति चित्र बने हैं, जिनमें कैलाशनाथ, लंकेश्वर, इंद्र सभा और आपकी गणेश आदि के चित्र बड़े ही आकर्षक बने हुए हैं। एलोरा की गुफा, एलोरा की गुफाएं बौद्ध, हिंदू और जैन संप्रदाय से संबंधित हैं। इस तरह से आपका क्वेश्चन पूछ लेता है कि एलोरा की गुफाएं किन किन धर्मों से संबंधित हैं। अब आपके ये तीनों दे देंगे, बौद्ध, हिंदू, जैन। अब नीचे ऑप्शन दे देगा कि ये तीनों, तो तीनों धर्मों से संबंधित आपकी एलोरा की गुफाएं हैं। एलोरा में बौद्ध गुफाओं की संख्या आपकी बारह है। कितनी? बारह। बादामी की गुफाएं भी बंबई के पास ही आपकी स्थित हैं। यहाँ से चालुक्य शैली के चार गुहा मंदिर मिले। सीतनवासन तमिलनाडु प्रदेश में तंजौर के समीप स्थित है। यहाँ पर पल्लव नरेश महेंद्र वर्मन फर्स्ट तथा उसके पुत्र नरसिंह वर्मन ने अनेक गुफा मंदिरों का निर्माण करवाया था। अमीर खुसरो के खामोश, अमीर खुसरो के खामोश में दृश्यों का चित्रण अत्यंत सहज ढंग से तथा रंगसाजी का कार्य अत्यंत प्रभाव उत्पादक तथा आकर्षक शैली में तुलित प्राप्त होता है इसमें। लोर चंद्रा, जो कि संभवतः जौनपुर के हुसैन शाह सार्की के शासनकाल में उत्कीर्ण किया गया था, में राजपूत एवं फारसी शैली का मिश्रित रूप प्राप्त होता है। आगे देखते हैं हम लोग, पहुंचते हैं मध्यकालीन सल्तनतकालीन चित्रकला शैली। सल्तनतकालीन चित्रकला शैली के प्रसिद्ध नमूने नमूनों में 1533 ईस्वी में चित्रित फिरोज शाह तुगलक का चित्र, बीकानेर की रंगमाला, लघु चित्रावली, जिसे विजयनगर तथा तुर्की की शैलियों के मिश्रित रूप से तैयार किया गया था। चित्रकला की शैलियों में प्रमुख थी पाल शैली, पटचित्र, गुजरात शैली, अपभ्रंश शैली, जैन शैली, मेवाड़ शैली, राजपूत शैली, किशनगढ़ शैली, दक्कन शैली, मारवाड़ शैली, चित्रकला शैली, कोटा बूंदी शैली आदि। ये सभी आपकी चित्रकला की शैलियाँ हैं, ठीक है। राजस्थान स्थित वर्तमान में जयपुर, जोधपुर, अजमेर, जिसे कभी सम्मिलित रूप से किशनगढ़ के नाम से जाना जाता था, यानी कि जयपुर, जोधपुर और अजमेर को मिलाकर आपका किशनगढ़ कहलाता था पहले। वहीं पर चित्रकला की एक नवीन शैली बनी ठनी ने सत्रह सौ पैंतीस से सत्रह सौ सत्तावन के बीच जन्म लिया। बनी ठनी चित्र चित्रकला की एक नई शैली ने सत्रह सौ पैंतीस से सत्रह सौ सत्तावन के बीच जन्म लिया। समग्र रूप से इस शैली को किशनगढ़ के नाम से अभिहित किया जाता है। भारतीय लघु चित्रकला के इतिहास में इसे एक अनुपम चित्रकला माना गया है। धर्मपाल एवं देवपाल धर्मपाल एवं देवपाल राजाओं के संरक्षण में अजंता के अनुकरण पर बंगाल में पाल वंशीय शैली का निर्माण हुआ, ठीक है। उसके प्रमुख चित्रकार आपके धीमान, विथपाल थे। इस शैली का उदय नौवीं शताब्दी में हुआ। उन्नीस सौ चौबीस उन्नीस सौ चौबीस डॉक्टर आनंद कुमार स्वामी गुजरात शैली को प्रकाश में लाए। तो याद रखिए 1924 में डॉक्टर आनंद कुमार स्वामी गुजरात शैली को प्रकाश में लाए। इसे गुजरात या फिर गुर्जर शैली भी कहा जाता है।
गुजरात के बाहर गुजरात में जैन और जैनेतर ग्रंथों के अनेक अनेक चित्र प्राप्त हुए हैं। इन चित्रों की शैली को राय कृष्णदास ने अपभ्रंश शैली कहा है। जैन चित्रकला शैली की ऐतिहासिक उपलब्धि सातवीं शताब्दी से है। इसके प्रमाण शीतल सीतनवासल गुफा की पांच जैन मूर्तियां हैं जो सम्राट हर्ष के समकालीन पल्लव राजा तथा महेंद्र वर्मन के काल में विनिर्मित हुई। इस शैली की विशेष प्रमुख विशेषताएं हैं कि भारतीय चित्रकला के इतिहास में कागज पर की गई चित्रकारी की दिशा में इसका पहला स्थान है। आगे चलते हैं हम लोग। राजपूत शैली। राजपूत शैली का विकास आंशिक रूप से पंद्रहवीं शताब्दी में हुआ। इस शैली के विकास में कन्नौज, बुंदेलखंड के चंदेल राजाओं का काफ़ी योगदान रहा राजपूत शैली के विकास में। ठीक है। राजपूत शैली की समृद्ध एवं प्रभावशाली शाखा कोटा एवं बूंदी के नाम से प्रसिद्ध है। मारवाड़ी शैली के अंतर्गत कलाकारों ने राज्य के प्राकृतिक दृश्यों का पूर्ण उपयोग किया, जिसमें रंगमाला, रसिक प्रिया के विषयों पर निर्मित चित्र अत्यधिक रोमांटिक एवं प्रभावपूर्ण हैं। दक्कन शैली। दक्कन शैली के महान संरक्षक अली आदिल शाह एवं उसका उत्तराधिकारी इब्राहिम सेकंड थे। वस्तुतः इस शैली का प्रधान केंद्र आपका बीजापुर था। बीजापुर, गोलकुंडा एवं अहमदनगर में तैयार की गई रंगमाला चित्रकारी दक्कनी शैली की श्रेष्ठ रचना है। गढ़वाल चित्र शैली। गढ़वाल चित्र शैली के जनक सामनाथ और हरदास थे। जो आपकी गढ़वाल चित्र शैली है इसके जनक कौन थे? सामनाथ और हरदास। वस्तुतः इन शैली का चरमोत्कर्ष भोलाराम के समय हुआ। किसके? भोलाराम के। 1526 ईस्वी में मुगलों के आगमन से भारत में एक नवीन चित्रशैली का आगमन हुआ, जिसे फारस के महान चित्रकार वहीजाद ने विकसित किया था। मुगल काल में हुमायूं ने फारसी चित्रकला की सर्वप्रथम शुरुआत की। मुगल काल में हुमायूं ने फारसी चित्रकला की सर्वप्रथम शुरुआत की थी। यद्यपि रूप चित्रकारी का प्रचलन अकबर के ही शासनकाल में प्रारंभ हो गया था, किंतु जहांगीर के शासनकाल में अपने चरम उत्कर्ष को प्राप्त हुई।
शाहजहाँ के काल में, शाहजहाँ के काल में मोहम्मद फ़कीर उल्लाह प्रमुख चित्रकला मर्मज्ञ थे। मुगल काल में मुख्यतः दो प्रकार के चित्र बने, एक व्यक्ति चित्र, दूसरा लघु चित्र। प्रकृति चित्र, फलपत्ती, पशु पक्षी, दरबारियों दरबारियों के चित्र, पुस्तकों के उदाहरण चित्रों का भी इस युग में निर्माण हुआ। मुगलकालीन चित्रों में दो प्रकार की चित्र शैलियाँ शैलियों का मिश्रण था, एक भारतीय, दूसरा आपका ईरानी। भारतीय और ईरानी। मुगल साम्राज्य की समाप्ति की अवस्था में कलाकारों का अन्य क्षेत्रों में पलायन होने लगा। जब मुगल साम्राज्य की समाप्ति होने लगी तो यहाँ से लोग कलाकारों का अन्य क्षेत्रों में चले गए। इस पलायन के क्रम में चित्रकला के विभिन्न क्षेत्रीय रूपों, रूप भी विकसित एवं उन्नत हुए। इन्हीं चित्रकला में से एक आपका पटना कलम या पटना शैली प्रमुख है। इस शैली पर मुगल शाही शैली, ब्रिटिश शैली तथा स्थानीय विशेषताओं का भी प्रभाव पड़ा। इस विद्या के प्रमुख कलाकारों में आपके सेवक राम, हुलास लाल, जयराम दास और शिवदयाल लाल, ईश्वरी प्रसाद आदि का नाम उल्लेखनीय रहा है। मकबूल फिदा हुसैन की चित्रकृतियाँ, मकबूल फिदा हुसैन की चित्र चित्रकृतियाँ सभ्यता और हिंसा, आंखों पर पट्टी बांधे गंधारी, हाथी और चक्रव्यूह में फंसा अभिमन्यु, घोड़ा, अश्वत्थामा और आदमी, ये सभी आपकी मकबूल फिदा हुसैन की चित्रकृतियाँ हैं। अब हम लोग बात करते हैं आधुनिक चित्रकला की विभिन्न चित्र शैलियों के रूप, नाम और समृद्ध चित्रकार। ताजमहल और शाहजहां की मौत, औरंगजेब का बुढ़ापा, बुद्ध और सुजाता, पदमपत्र में अश्रु बिंदु, भारत माता, शाहजहां का ताज को देखना, तिष्य रक्षिता, स्वतंत्रता का स्वप्न, रविंद्रनाथ का महाप्रयाण, कृष्ण लीला, ये सभी किसके चित्र हैं? अवनींद्रनाथ ठाकुर। ये सभी जो आपके चित्र रूप नाम है शैलियों के और ये चित्र हैं, ये आपके अवनींद्रनाथ ठाकुर से संबंधित हैं। किससे? अवनींद्र नाथ ठाकुर।
अब घायल बकरी को ले जाते बुद्ध, गांधी जी का दंडी दांडी यात्रा, नए मेघ, यम सावित्री, उमा की तपस्या, स्वर्ण कुंभ, कृष्णार्जुन, शिव का विषपान, बसंत, युधिष्ठिर की स्वर्ग यात्रा, कर्ण, गंधारी, ये सभी आपके नंदलाल बोस के बनाए हुए चित्र हैं। ठीक, ये सभी चित्र किससे संबंधित हैं? नंदलाल बोस। वर वधु का श्रृंगार, नारी, भारतीय लड़कियां, नील वासना वसना, नव युवतियां, भिखमंगे भिखमंगे, पहाड़ी स्त्रियां, कहानी वक्ता, तीन महीने, प्रोफेशनल मॉडल, पनीहारिन, ये सभी किससे संबंधित हैं? अमृत अमृता शेरगिल से। ठीक है, याद रखना है। राम और गुह, मेघदूत, उसकी बपौती, विकासोन्मुख यौवन, वसंत बहार, नववधु, वेद का अध्ययन, पार्वत, कच देवयानी, कुणाल और अकबर, ये सभी किससे संबंधित हैं? असित कुमार हलदार से। ठीक है, एक बंदी राजकुमारी का अनूठा अफसाना, माँ से विदा लेते समय चैतन्य का भक्ति, वियल कीर्तन, नृत्य करती बालिका के लहंगे की झिलमिलाती तरहों की घनाकृति, हिमालय में बरसाती मैदान, ये सभी आपके गगनेंद्र नाथ ठाकुर से संबंधित है। किससे? गगनेंद्र नाथ ठाकुर से। बुद्ध का ग्राभिगम ग्राभिगमन, टोकरी वाली स्त्री, पत्नी और प्यार का बोझ, हाट की ओर, ये सभी आपके रविशंकर रावल से संबंधित चित्र। ठीक है, अब हम लोग बात करते हैं आधुनिक चित्रकला स्कूल के मिश्रित चित्र और उनके चित्रकार। ये आपके चित्र हो गए, ये आपके चित्रकार हो गए। घोड़ा, मकबूल फिदा हुसैन, नृत्य शैलोज मुखर्जी, काली लड़की के एस कुलकर्णी, लीली प्राण कृष्ण पाल, भैंस निहार चौधरी, गुमसुम लड़की Bhavesh Sanyal, still life George Keat, असहाय सतीश गुजराल, सतीश गुजराल, मसूरी ई कुमारिल स्वामी, परिवार आपूजी हेरूर, घर गांधी जी हरेंदास, अलौकिक प्रेम ए ए अम अलमेलकर। ठीक है, ये आपके फिर चित्र हैं और ये चित्रकार। शयन कक्ष गोपेन राय, ऋतु सिंगार, नंदलाल बोस, गोवर्धन धारण, शारदा चरण वकील, बालों से पानी निचोड़ती नायिका, अबुल रहमान चुगताई। अगला है आपका स्वप्न लोक, यह गगनेंद्र नाथ ठाकुर से संबंधित। अभिसारिका ये अवनींद्र नाथ ठाकुर। रोटी नायिका ईश्वर प्रसाद वर्मा। दोपहर का विश्राम देवी प्रसाद राय चौधरी। प्रतीक्षा क्षितेंद्र मजूमदार। प्याऊ मनीष डे। अल्पाहार बद्री नारायण। फिर आपका चित्र है वीणा वादिनी, चित्रकार हैं श्री निवासुल्लू। बैलगाड़ी अवनीश सेन। मुर्गों की लड़ाई के कृष्ण हेब्बर। नींबू बेचने वाला अमृता शेरगिल। काला घोड़ा यामिनी रॉय। पर्वत कंचनजंगा निकोलाई रोरिक। वात्सल उत्सव वरदा वकील। तो ये आपके चित्र थे और प्रमुख चित्रकार। बात करें भारत के प्रमुख चित्रकारों के बारे में तो जैसे आपके रविंद्रनाथ ठाकुर, अवनिंद अवनिंद्र नाथ ठाकुर, नंदलाल बोस, मकबूल फिदा हुसैन, असित कुमार हल्दर, चितेंद्र नाथ मजूमदार, अमृता शेरगिल, शोभा सिंह, मोहम्मद अब्दुल रहमान, राजा रवि वर्मा, भावेश चंद्र सान्याल, सतीश गुजराल, यामिनी रॉय, तैयब मेहता। ठीक है, इनमें से आप सबको आपका क्वेश्चन इस तरह से पूछा जा सकता है कि तीन ऑप्शन दे दे या चार ऑप्शन दे दे और तीन आपके चित्रकार दे दे, एक और नाम दे दे और पूछे कि इसमें से कौन चित्रकार नहीं है, या फिर तीन गलत दे दे एक सही और पूछे कि इनमें से कौन चित्रकार है। तो इन्हें आप लोग याद रख सकते हैं। ठीक है, मैं मिथिला एवं मधुबनी चित्रकला में धार्मिक एवं लोकप्रिय ग्रामीण लोक कलाओं की कथाओं की अभिव्यक्ति पाई जाती है। यह एक लोक कला है जिसमें महिलाओं की ही लगभग पूर्ण भूमिका होती है। यह चित्र दो प्रकार के होते हैं, भीतरी चित्र और अरिपन। बिहार के मधुबनी जिले का जितवारपुर नामक ग्राम मिथिला लोक कला के लिए विश्व प्रसिद्ध है आपका।
मिथिला चित्रकला की सर्वप्रमुख कलाकार पद्मश्री पुरस्कार प्राप्त 80 वर्षीय सीता देवी, जिन्होंने 1986 में बर्लिन में बर्लिन में भारत महोत्सव में भाग लिया था। जादूपटिया चित्रकला की लोक शैली है जो संथाल समाज के मिथक पर आधारित है। इन चित्रों की रचना करने वालों वाले को संथाली भाषा में जादू कहते हैं। क्या कहते हैं? जादू। जादू। इसमें चित्र छोटे कपड़ों या कागज के टुकड़ों को जोड़कर बने पट्टों पर अंकित किए जाते हैं। थंका चित्रकला मूलतः तिब्बती चित्रशैली है, लेकिन कुछ लोग इन्हें बिहार की चित्रशैली मानते हैं। विश्व प्रसिद्ध चित्र और उनके चित्रकार, ये आपके चित्र हो गए, वही चित्रकार हो गए। बाज, Ustad Mansur, Mona Lisa, Leonardo da Vinci, ये बहुत महत्वपूर्ण है, क्वेश्चन पूछ लेते हैं इसलिए याद रखना है आपको। Mona Lisa, Leonardo da Vinci, the fall of man Michelangelo, माँ मेडोना राफेल, शेष फूल बिशनदास सभी, नारी रविन्द्रनाथ टैगोर, भारत माता रविन्द्रनाथ टैगोर, कल्कि अवतार गगनेंद्र नाथ ठाकुर, उड़ीसा की एक दुकान नंदलाल बसु, सह अस्तित्व Asit Kumar Haldar, the last supper Leonardo da Vinci da Vinci, the last judgement Michelangelo, Shakuntala Viyog Raja Ravi Varma, Dholakia Maqbool Fida Hussain, Massage on balcony Francisco Goya इसके चित्रकार हैं। आगे बात करते हैं बिहार के भागलपुर क्षेत्र में लोक कथाओं में प्रचलित बिहू बिहुला बिसहरी की कथाएं मंजूषा चित्रशैली में चित्रित होती हैं। इस शैली में स्त्री पुरुष के चेहरों का सिर्फ बायां पक्ष ही निर्मित होता है। राजा रवि वर्मा चित्रकला के क्षेत्र में प्रसिद्ध हैं। चित्रकारों के राजकुमार तथा राजकुमारों में चित्रकार की संज्ञा से सुविख्यात आपके राजा रवि वर्मा का जन्म 29 अप्रैल 1848 को केरू केरल के तिरुवनंतपुरम में से 40 किलोमीटर दूर स्थित किनीमतूर के राजघराने में हुआ था, याद रखना।
उसने लाल, सुनहरे, तंबई, पीत रंगों का प्रचुर प्रयोग किया। फिर आपका नल दमयंती, माली, मानिनी राधा, हंस दमयंती, सरस्वती, शकुंतला, हरिश्चंद्र, भीष्म प्रतिज्ञा आदि उनकी प्रमुख विधियां हैं, चित्र विधियां हैं। ठीक है, बंगाल चित्रकला शैली का अग्रदूत अवनींद्र नाथ ठाकुर थे। बंगाल चित्रकला शैली का अग्रदूत कौन थे? अवनींद्र नाथ ठाकुर। अवनींद्र नाथ ठाकुर का जन्म अठारह सौ इकहत्तर में ठाकुर या टैगोर परिवार में हुआ था। इनके द्वारा बनाए गए प्रसिद्ध चित्र हैं शाहजहां का ताज को देखना, रेखा एवं रंगों में कलाकार के मन की गहराइयों में छिपे भावों की अभिव्यक्ति, ये इनके प्रमुख चित्र हैं। फिर आपका आगे क्या है, यामिनी रॉय ने चित्रकला के क्षेत्र में नाम कमाया। यामिनी राय आधुनिक चित्रकार हैं। सालार जंग संग्रहालय विश्व कला संग्रहों का भंडार है, याद रखना। ये भारत के हैदराबाद में है। सालार जंग संग्रहालय कहाँ है आपका? हैदराबाद में। ठीक, तो ये था आपका चित्रकला। आगे हम लोग बात करेंगे मूर्ति कला के बारे में।